Kolkata Case में पॉलीग्राफ टेस्ट खोलेगा अब नए राज। संदीप घोष और चार ट्रेनी डॉक्टर्स की अब होगी जांच, जिसके बाद ना जाने कितने दफन राज अब सामने आ जाएंगे। कोलकाता रेप मर्डर केस मामले में पूछताछ और जांच जारी है। सीबीआई सच पता करने में जुटी हुई है। सीबीआई इस मामले में आरजीकर कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष और चार ट्रेनी डॉक्टर्स का पॉलीग्राफी टेस्ट कराने जा रही है। अब ऐसे में सवाल खड़ा हो रहा है कि ये टेस्ट क्या है, कैसे सारे राज बाहर निकल के आएंगे, इस टेस्ट में क्या होता है, इस टेस्ट की अनुमति कोर्ट द्वारा दे दी गई है, क्या उसकी मान्यता कोर्ट में है, तमाम इस पर जानकारी आज की इस वीडियो में देखेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह और आप देख रहे हैं India News. संदीप घोष के सीने में कौन से राज दफन हैं, ये पता करने के लिए इस मामले में और ज्यादा वक्त ना लगते हुए सीबीआई अब संदीप घोष का पॉलीग्राफी टेस्ट कराएगी। पॉलीग्राफ टेस्ट के जरिए सीबीआई जानना चाहती है कि आखिर हत्या की रात उन चारों डॉक्टर्स ने पीड़िता से क्या बात की थी, चारों ने क्या खाना खाया और खाते वक्त उन लोगों की क्या बातें हुई, डिनर करने के बाद पीड़िता कहाँ गई और वो चारों डॉक्टर कहाँ गए, सब एक दूसरे से उस रात डिनर के बाद कब मिले। हर सवाल का जवाब इस टेस्ट में निकलकर सामने आएगा और जो राज अभी तक सामने नहीं आए हैं उनसे भी पर्दा उठ जाएगा। इससे पहले ये जानना जरूरी हो जाता है कि ये टेस्ट क्या है और इस टेस्ट में अपराधी को कौन से प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और उस पर ऐसी कौन सी मशीन काम करती है जो सच बाहर निकाल कर ले आती है। सीबीआई सभी सवालों के जवाब जानना चाहती है। ऐसे में आपको आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि पॉलीग्राफ टेस्ट क्या है, कैसे होता है, इसे अपराधी का झूठ कैसे पकड़ा जाता है। पॉलीग्राफ टेस्ट को लाई डिटेक्टर टेस्ट भी कहा जाता है। पॉलीग्राफ टेस्ट को झूठ पकड़ने वाली मशीन हम कह सकते हैं। इसका इस्तेमाल ये पता लगाने के लिए किया जाता है कि कोई व्यक्ति झूठ बोल रहा है या नहीं बोल रहा है। जब इस टेस्ट में किसी से सवाल पूछे जाते हैं तो मशीन उस व्यक्ति की धड़कन और सांस लेने की गति यानी कि स्पीड को माप लेती है। झूठ पकड़ने वाली मशीन के नतीजों पर पूरी तरीके से भरोसा तो नहीं किया जा सकता, कई बार ये गलत भी हो जाती है और इंसान की भावनाएं भी इस मशीन के नतीजे को बदल सकती हैं। इसके अलावा कई शातिर अपराधी शरीर की गतिविधियों को कंट्रोल कर झूठ बोल सकते हैं, जिसे आसानी से पकड़ा नहीं जा सकता। इसीलिए अदालतों में सबूत के रूप में इसे स्वीकार नहीं किया जाता। व्यक्ति द्वारा प्रश्नों के उत्तर देते वक्त उसकी शारीरिक प्रतिक्रियाओं को मापा जाता है। यह प्रशिक्षण यह निर्धारित करने के लिए किया जाता है कि क्या व्यक्ति सच बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। पॉलीग्राफ टेस्ट के दौरान व्यक्ति को एक मशीन से जोड़ा जाता है। झूठ पकड़ने वाली मशीन इसका नाम है। इस मशीन के कई हिस्से होते हैं। इसमें कुछ यूनिट्स को आरोपी की बॉडी से जोड़ा जाता है, जैसे उंगलियां, सिर, मुंह। मशीन की यूनिट्स लगाई जाती हैं और जब आरोपी जवाब देता है तो इन यूनिट से डेटा मिलता है और वो एक मेन मशीन में जाकर झूठ या सच का पता लगाता है। शरीर पर कनेक्ट की जाने वाली यूनिट्स में न्यूमोग्राफ, कार्डियोवास्कुलर रिकॉर्ड्स और गैल्वेनोमीटर होता है। साथ ही पल्स कफ हाथ पर बांधे जाते हैं और उंगलियों पर लोमब्रोसो ग्लव्स बांधे जाते हैं। इसके साथ ही मशीन से ब्लड प्रेशर, पल्स रेट, दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर आदि को भी मॉनिटर किया जाता है। सबसे पहले आरोपी से नॉर्मल सवाल पूछे जाते हैं जिनका केस से लेना देना दूर दूर तक नहीं होता, जैसे आज सुबह उसने क्या खाया, उसने किससे बात की, उसकी बीवी का नाम क्या है, बच्चों का नाम क्या है, या कोई भी ऐसे सवाल जिनका जवाब सामने वाले को पता हो। अधिकतर सवाल हाँ या ना के फॉर्मेट में अधिकतर पूछे जाते हैं। इसमें पल्स रेट, ब्लड प्रेशर, सांस और स्किन पर होने वाले बदलाव को देखा जाता है। शरीर के सेंस के डेटा के हिसाब से नतीजा निकाला जाता है। झूठ बोलने वाले के दिमाग से निकलता है अगला सिग्नल। जो इंसान किसी सवाल का झूठा जवाब देता है तो उसके दिमाग से एक पी तीन सौ यानी कि पी थ्री सिग्नल निकलता है। ऐसे में उसका हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। अधिकतर लोग नार्को और पॉलीग्राफ टेस्ट में कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि आखिरकार दोनों में फर्क क्या है। पॉलीग्राफ टेस्ट में मशीनों के जरिए पल्स रेट, सांस, ब्लड प्रेशर, पसीने, स्किन में बदलाव आदि के डेटा के आधार पर सच या झूठ का पता लगाया जाता है। इसमें आरोपी पूरे सेंस में रहता है। लेकिन नार्को टेस्ट में व्यक्ति को सोडियम पेंटोथल नाम की दवा का इस्तेमाल दिया जाता है, फिर वो आधा बेहोश हो जाता है और झूठ नहीं बोल पाता। वहीं पॉलीग्राफ टेस्ट और नार्को टेस्ट 100% सही साबित नहीं हो सकता। साइंस इसमें भी डाउट मानती नजर आई है। चिकित्सा के क्षेत्र में पॉलीग्राफ टेस्ट और नार्को टेस्ट विवादास्पद विषय माने जाते रहे हैं, जिनकी सटीकता पर पूर्ण विश्वास नहीं किया जा सकता। हालांकि जांच एजेंसियां ऐसे टेस्ट को प्राथमिकता देती हैं। वहीं पॉलीग्राफ टेस्ट में यदि कोई अपना जुर्म कबूल कर भी लेता है तो उसे स्वीकृति नहीं मिलती है, यानी कि उसे स्वीकार नहीं किया जाता है। यदि इस टेस्ट की मदद के बाद पुलिस या जांच एजेंसी कोई सबूत खोज लेती है तब वही सबूत होगा ना। आपको बता दें, साफ तौर पर दिया गया पॉलीग्राफ टेस्ट के दौरान कोई भी बयान या साल, आपको बता दें 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य मामले में कहा था, यदि आरोपी टेस्ट के दौरान उस स्थान का पता बताता है जहां उसने हत्या या हथियार छुपाया हो और पुलिस वह हथियार खोज लेती है तो हथियार ही सबूत माना जाता है। यानी कि आपको बता दें, इस पूरे विषय में जो ये पॉलीग्राफ टेस्ट है, इस टेस्ट में झूठ का पता लगाया जाता है। अगर इस टेस्ट के दौरान कोई भी साफ तौर पर सबूत मिल जाता है, उसकी जो खोजबीन की जाती है, उस सबूत के आधार पर केस सॉल्व होता है तो वो सबूत माना जाएगा कोर्ट में। लेकिन पॉलीग्राफ टेस्ट के दौरान कोई बयान या पॉलीग्राफ टेस्ट के दौरान कोई रिकॉर्डिंग, वो सबूत कोर्ट में नहीं मानी जाती। यानी कि उसके सुराग अगर आपको इस टेस्ट में मिल जाते हैं कि कहाँ छुपाया गया, किस तरीके से हत्या करी गई, और उसके जो सबूत सामने आते हैं वो कोर्ट में माने जाते हैं। ऐसे में Kolkata Case में ये टेस्ट कितना कारगर साबित होता है, कौन से दफन राज खोलता है और किस तरीके से डॉक्टर्स के अंदर छुपा हुआ वो जो गहरा राज है वो इस टेस्ट के द्वारा बाहर आता है, ये देखना बाकी है। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।